हाँ तो बिल्कुल न्यू चैप्टर है और इसमें एक खास बात और भी है, और क्या है सर, इसमें थोड़ा सा एक आध क्वेश्चन में इससे पिछले चैप्टर का रेफरेंस आ सकता है, दैट इज लीवरेज का, ठीक है ना, रेफरेंस आएगा बस थोड़ा सा। पहले हम देख लेते हैं सर ये चैप्टर बना क्यों है और क्यों कर रहे हैं हम इस चैप्टर को, पहले वो सारी बातें देख लेते हैं। अभी हैंड रेज का किसी का आंसर नहीं लेंगे। तो क्यों बना है ये चैप्टर? इस चैप्टर में बेसिकली देखो, वैसे तो financial management के हर एक चैप्टर में हम क्या लेते हैं, डिसीजन ही तो लेते हैं। इस चैप्टर में हमें डिफरेंट डिफरेंट प्लान गिवन होगा, यानी होगा क्या, <clears throat> एक एक्स वाई जेड लिमिटेड है और इस कंपनी का पहले से ही शेयर कैपिटल होगा मान लो 5 लाख, और मान लो डिबेंचर होगा 2 लाख, इस तरीके से दे रखा है। पहले से ही कंपनी का शेयर कैपिटल भी दे रखा है और डिबेंचर भी दे रखा है। जब शेयर कैपिटल और डिबेंचर पहले से गिवन है और कंपनी ना अब प्लान क्या कर रहा है कि कंपनी को सपोज करो 3 लाख रुपए की और जरूरत है, यानी एडिशनल फंड और चाहिए। तो हमारा पहला ये, इसको बोलते हैं हम एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर, और हमें और 3 लाख रुपए की फंड की जरूरत पड़ गई है। सब अब 3 लाख की जरूरत पड़ेगा तो कंपनी ना इसके बारे में आपको क्वेश्चन जो है इसके बारे में प्लान बता देगा। चलो एक काम करते हैं, हम ना सारा का सारा इक्विटी कर देते हैं 3 लाख का। चलो एक काम करते हैं, हम सारा का सारा क्या करते हैं, डिबेंचर कर देते हैं। चलो एक काम करते हैं, हम ना क्या करते हैं, थोड़े से डिबेंचर यानी हाफ हम क्या करते हैं इक्विटी और हाफ हम क्या करते हैं डिबेंचर कर लेते हैं। तो ऐसे कॉम्बिनेशन बनाएंगे, वो किसके लिए सर, इस 3 लाख को इस पैसे इकट्ठा करने के लिए। आपसे पूछा जाएगा बताओ कि इस कॉम्बिनेशन में से सबसे बेस्ट कॉम्बिनेशन कौन सा बन रहा है, सबसे बेस्ट पार्ट कौन सा है। तो बेस्ट बताने के लिए आपको कोई ना कोई तो बेस लेना पड़ेगा ना कि इस बेस पे हम बता सकते हैं कि ये बेस्ट है। तो बेस लेने के लिए आपको सिंपल सी बात है, देखो ईपीएस भी बहुत सिंपल सी बात है सारी चीजें। तो बेस लेने के लिए आपको एक तो ईपीएस का सहारा लेना पड़ेगा कि जिस कंपनी का earning per share ज्यादा निकल के आएगा वही कंपनी बेस्ट माना जाएगा। अब earning per share क्या होता है, अभी स्टार्ट करेंगे तो वो भी देख लेंगे। और दूसरा, जिस शेयर का मार्केट प्राइस, मार्केट प्राइस सबसे ज्यादा होगा वही बेस्ट होगा। यानी इन प्लान को जब हम एग्जीक्यूट करेंगे, जब देखेंगे तो उसमें हम क्या चेक करेंगे, किसका ईपीएस ज्यादा है। मान लो ईपीएस इसका सबसे ज्यादा है तो हम क्वेश्चन में आंसर में कंक्लूजन में दे देंगे कि भैया प्लान नंबर 2 सबसे बेस्ट माना जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर होंगे। इसके बाद दूसरा पार्ट इसका आता है इंडिफरेंस पॉइंट। इंडिफरेंस पॉइंट।
सर ये क्या होता है इंडिफरेंस पॉइंट? इंडिफरेंस पॉइंट का मतलब क्या है वो भी समझ लेते हैं। इंडिफरेंस पॉइंट का मतलब है कि वो लेवल बताना जहाँ पे आप कुछ भी कर लो लेकिन आपका ईपीएस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उतने प्रॉफिट का बताना होगा, ठीक है ना। तो हम पहले तो हम ये वाला पार्ट कवर करने वाले हैं ईपीएस वाला, फिर हम इस वाले पार्ट पे आएँगे, बारी-बारी करके इस चैप्टर को आगे बढ़ाएँगे। बहुत छोटा सा चैप्टर है, हालाँकि जब मैंने ईपीएस का नाम लिया, जो बच्चे पहले से पढ़ रहे होंगे उनको ईपीएस का पता होगा कि ईपीएस क्या है और कैसे निकाला जाता है, और जिन बच्चों की आज फर्स्ट क्लास है अभी मैं समझा दूँगा कि ईपीएस क्या होता है और प्रॉफिट का पूरा स्ट्रक्चर क्या रहता है और कैसे निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए एक बार फॉर्मेट देख लेते हैं कि क्या रहता है सारा हमारा सिनेरियो। एक ही स्ट्रक्चर बनाते हैं ना। देखिए इसको आप कह सकते हो इनकम स्टेटमेंट, ठीक है। अब आपको सबसे पहले, सबसे पहले आपको गिवन हो सकता है सेल्स, सेल्स आपने यहाँ लिख लिया। इसके बाद इसमें से माइनस कर देंगे हम वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल कॉस्ट हमने यहाँ लिख लिया। जैसे ही वेरिएबल कॉस्ट माइनस हो जाएगा हमें जो रिजल्ट मिलेगा दैट इज कंट्रीब्यूशन, इसको कंट्रीब्यूशन नाम देंगे हम जैसे ही वेरिएबल माइनस करेंगे। इसके बाद हमें माइनस करना होगा जो भी क्वेश्चन में फिक्स कॉस्ट गिवन हो, फिक्स कॉस्ट वो माइनस कर देंगे। क्वेश्चन में आपको ऑलवेज गिवन होगा पॉइंट। ये जो आएगा ये हमारा क्या आएगा, earning before interest and tax, earning before interest and tax होगा ये, ठीक है। Earning before interest and tax जो होगा वो हम यहाँ पे ले लेंगे। जैसे ही earning before interest and tax, अब सवाल में ये हो सकता है कि डायरेक्ट आपको ये पॉइंट दे दे, 90% चांसेस रहेगा ऐसे चैप्टर के सवाल में कि आपको डायरेक्ट ईबीआईटी दे, ऊपर का हिस्सा ना दे। अब अगर ऊपर का हिस्सा दे रखा हो तो फिर आप ऐसे करेंगे, अदरवाइज आपको पहले सबसे टॉप पे ये लिख लेना है। फिर हम क्या माइनस करेंगे इसमें से, सर इंटरेस्ट माइनस करेंगे, इंटरेस्ट, ठीक है सर। जब इंटरेस्ट माइनस कर देंगे तो एक और रिजल्ट आ जाएगा, दैट इज आ जाएगा ईबीटी, अर्निंग बिफोर टैक्स।
अब इसमें से हम माइनस कर देंगे सर इनकम टैक्स, जिसको हम कॉर्पोरेट टैक्स के नाम से भी जानते हैं, इनकम टैक्स के भी नाम से जानते हैं, तो उसको क्या करेंगे हम सिंपली यहाँ पे माइनस कर देंगे। इसको माइनस करने के बाद हमारे पास जो रिजल्ट आएगा वो आएगा ई ए टी। अब इसमें से माइनस करेंगे हम प्रेफरेंस डिविडेंड, अगर क्वेश्चन में है तो। प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करने के बाद अब आएगा हमारे पास earning for equity, earning for equity. अब अर्निंग फॉर इक्विटी जो भी आता है हमारा व्हाटएवर, अब इसके अंदर से हमें क्या माइनस करना है, इसको डिवाइड कर देना है। जो ये पॉइंट आया है ना, फिर हम लिखेंगे नंबर ऑफ शेयर्स, जो भी आएगा हमारा क्वेश्चन में गिवन होगा। जब इसको इससे डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा सर ईपीएस। ईपीएस क्या होता है सर? अर्निंग फॉर इक्विटी और divided by number of shares. अब यही हर बार क्वेश्चन में निकालना होगा, जिस क्वेश्चन में जिसका भी सबसे हायर ईपीएस वो कंपनी के वो प्रपोजल क्या माना जाएगा, हमारा बेस्ट माना जाएगा। बहुत सिंपल सा तरीका है। अब सर हो सकता है इसमें लीवरेज का डिस्कशन किया जाए। सबसे पहले हम कुछ कुछ बातों को देख लेते हैं। फिक्स कॉस्ट ऑलवेज आपका फिक्स रहेगा। इंटरेस्ट किस पे निकलेगा सर? इंटरेस्ट आपका हर एक उस पॉइंट पे निकलेगा जो क्वेश्चंस में गिवन हो। जैसे सर ये हो सकता है डिबेंचर पे निकालना पड़े आपको, और हो सकता है आपको किस पे निकालना पड़े, लोन पे, और थर्ड हो सकता है किस पे निकालना पड़े, बॉन्ड पे। मैं थोड़ा सा इसको फास्ट इसलिए भी लेके चल रहा हूं क्योंकि पहले लीवरेज वाले चैप्टर में डिटेल में डिस्कशन है, लेकिन पहली क्लास है तो समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं समझ में आने वाला। ठीक है, टैक्स का रेट आपको गिवन होगा हमेशा, टैक्स का रेट क्वेश्चन में गिवन होगा। जिस क्वेश्चन में टैक्स का रेट नहीं गिवन तो मान लीजिए उस क्वेश्चन में टैक्स है ही नहीं। आगे देखते हैं सर और क्या चीजें सीखना है। इसके अंदर कुछ फॉर्मूले यूज हो सकते हैं सर। क्या फॉर्मूले यूज हो सकते हैं, जिसे बोलते हैं हम डिग्री ऑफ, जिसे डीओएल के नाम से बोल रहा हूं, डिग्री ऑफ ऑपरेटिंग लीवरेज मैं बोल रहा हूं, आप जब नोटिंग करेंगे तो लिख लीजिएगा इसको। इसका फॉर्मूला होता है हमारा EBI contribution divided by EBIT. Sir contribution क्या है, दैट इज कंट्रीब्यूशन, और ईबीआईटी ये है, इनको डिवाइड कर देंगे आंसर आ जाएगा। दूसरा यूज हो सकता है इसके अंदर डीएफएल भी पूछा जा सकता है। डीएफएल का फॉर्मूला क्या हो सकता है सर, ईबीआईटी डिवाइडेड बाय ईबीटी। और सर इन फॉर्मूले को बहुत अच्छे से डिटेल में आप पढ़ना चाहते हो ना, तो इससे पहले वाला चैप्टर कौन सा है, लीवरेज, वो पढ़ना पड़ेगा। उसके अंदर बड़ा डिटेल में मेरे ख्याल 10-15 क्वेश्चन इसी के ऊपर थे, जो भी थे 8-10 क्वेश्चन, सारा का सारा इसी पे था। इसके बाद होता है DFL, degree of financial leverage, इसका फॉर्मूला होता है कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी, या फिर इसका एक और फॉर्मूला हो जाता है हमारा डीओएल इनटू में डीएफएल। ठीक है, दोबारा मैं रिपीट कर देता हूं, ये होता है that is degree of operating leverage. Contribution question में कब निकलता है, सेल्स में से माइनस करने के बाद। इसके बाद क्या है डीएफएल, डीएफएल क्या होता है, ईबीआईटी क्वेश्चन में निकल गया, मैंने ईबीआईटी ईबीआईटी दो बार लिख दिया, ये ईबीटी होगा, ईबीटी होगा, ठीक है ना, ईबीटी। डीएफएल क्या होगा, कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीटी, और ये फॉर्मूला। कुछ एक पॉइंट्स यूज होने वाले हैं। सर ईपीएस कैसे निकलेगा sir, earning for equity divided by number of shares. Sir number of shares कैसे निकालेंगे हम, ऑलवेज आपको क्वेश्चंस में शेयर्स का अमाउंट गिवन होगा तो आपको अज्यूम कर लेना है वहां पे, अगर कुछ नहीं बोलता अज्यूम फेस वैल्यू मानना है ऑलवेज कितने का, दस रुपए का, और दस रुपए से डिवाइड करके आप निकाल सकते हो क्या, नंबर ऑफ शेयर्स। और हाँ अच्छा डीसीएल होगा, सही है सही है, डीसीएल होगा ये, ठीक है। कुछ फॉर्मूला आपका यहाँ पे कौन सा यूज हो सकता है जो कि हमने लास्ट क्लास के अंदर कवर किया था, बट मैं लास्ट क्लास का कोई डिस्कस नहीं करना चाहता। पीई रेशो का हो सकता है यहाँ पे, किसका हो सकता है sir, PE ratio, price earning ratio. Sir इसका फॉर्मूला क्या होता है प्राइस अर्निंग रेशो का, current price divided by EPS, ये आ जाएगा आपका रेशियो है तो इंटू हंड्रेड रहेगा, परसेंटेज के टर्म्स में आ जाएगा पीई रेशियो। या परसेंटेज में नहीं निकालने चाहते, इस टू में निकालना चाहते हो तो इस टू में आ जाएगा विदाउट परसेंटेज लगाए हुए, ठीक है। तो ये हमारे कुछ फॉर्मूले यूज होने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। चैप्टर के अंदर सर मेन कोर क्या है, हमें एक डिसीजन बताना है, और डिसीजन कौन सा अच्छा माना जाएगा, जिसका ईपीएस सबसे ज्यादा होगा वो कंपनी के लिए बेनिफिशियल रहेगा डिफरेंट प्लान में, ठीक है ना। तो चलिए हम कुछ क्वेश्चन डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं, इतना लेंदी और इतना बड़ा चैप्टर नहीं है।
हम पहले बात करें तो आज से सात आठ साल पहले, सात साल नहीं, मैं सात साल तो ज्यादा बोल दिया, चार साल पहले से कभी भी इस चैप्टर में से एग्जामिनर सवाल नहीं पूछा करता था, लेकिन पिछले चार साल के बाद फ्रिक्वेंटली इस चैप्टर में से वो क्वेश्चन पूछने लगे हैं कि आपको इंडिफरेंस पॉइंट बताइए, और इसमें इंडिफरेंस पॉइंट वाला पोर्शन ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो कि हमारा नेक्स्ट क्लास या नेक्स्ट से नेक्स्ट क्लास के अंदर जाएगा। ठीक है, चलिए सर क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। हम पहले कौन सा क्वेश्चन करें सर? पहले इसी क्वेश्चन को करना प्रेफर करेंगे क्योंकि पहला क्वेश्चन जो है हमारा ये है ईपीएस और डिफरेंट टाइप ऑफ लीवरेज, इसको नहीं करेंगे, पहले सेकंड क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, पहले हम सेकंड करेंगे, फर्स्ट बाद में। डीसीएल डीसीएल ठीक है। कहता है भास्कर मैन्युफैक्चरर लिमिटेड है, हैज अ इक्विटी शेयर, आपको दे रखा है पांच लाख और फेस वैल्यू सौ रुपए। तो मैं पहले यहां पे पहले निकाल लूं नंबर ऑफ, क्योंकि इसकी जरूरत पड़ेगी ना हमें, इक्विटी शेयर कैसे निकलेगा और डिविजुअल बाय, तो ये आ गया हमारा पांच हजार, यानी हमारे पास पहले से पांच हजार शेयर है, पहले से पुराने टाइम से। ठीक है, आगे आ जाते हैं। To meet expenditure of expansion programme, हम अपने प्रोग्राम को मतलब अपने बिजनेस को लार्ज करना चाहते हैं, बड़ा करना चाहते हैं। The company want to raise three lakh have the following. Company को जरूरत है, कंपनी क्या चाह रही है कि कंपनी को नीड है कि और यानी एक्स्ट्रा कितने फंड चाहिए उसे, तीन लाख। अब मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, मैंने क्वेश्चन पढ़ा नहीं है अभी, बाद में अब देख लेंगे वो तो। तीन लाख का है और मैं बोलूं कि कंपनी ना पूरा तीन लाख का इक्विटी में ही कर देगी, तो बताओ कंपनी के पास टोटल इक्विटी कितने हो जाएंगे? मैंने क्वेश्चन क्या बोला कि जो तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा है चाहिए कंपनी को, इसने सपोज करो कि तीन लाख पूरा का पूरा इक्विटी के अंदर ही पैसे लगा के इन, मतलब के पैसे जो फंड रेज किया वो इक्विटी के थ्रू किया, तो जो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएंगे वो कितने हो जाएंगे, पांच पहले से है, तीन ये वाले हो जाएंगे, तो नंबर ऑफ शेयर टोटल कितने हो जाने हैं, आठ हजार हो जाएंगे। समझ में आई बात आपको? अगर मैं कहता हूं ये पूरा का पूरा मैं डिबेंचर ही रखूंगा, मैं शेयर्स में नहीं लगाऊंगा, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स क्या हो जाएंगे, तो हमारे जितने पहले थे पांच हजार, वही पांच हजार रहेंगे। समझ में आई बात आपको? यहां तक समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से पॉइंट गिवन हो सकता है क्वेश्चन में। चलिए ठीक है, आठ हजार, आठ हजार, पांच हजार सभी का जवाब आ गया है। पढ़ते हैं। प्लान ए कहता है कंपनी के दिमाग में इस तीन लाख के लिए प्लान क्या चल रहा है। कंपनी चाहती है कि एक काम करते हैं यार, सारा का सारा इक्विटी इशू कर देते हैं।
ठीक है, तो अर्निंग हम निकालेंगे, अर्निंग को डिवाइड किससे करेंगे, अब 8000 से डिवाइड करना होगा, क्योंकि 5000 पुराने वाला शेयर और 3000 ये वाला शेयर। दूसरा प्लान कंपनी के दिमाग में चल रहा है, यार एक काम करते हैं, 1 लाख का इक्विटी करते हैं, 2 लाख रुपए का डेट करते हैं और उसके ऊपर इंटरेस्ट रहेगा 10%। तो अब दूसरे प्लान के अंदर नंबर ऑफ इक्विटी कितने हो जाएँगे, 1000 1 लाख से आएगा और 5 यानी 6000 से अब डिवाइड करना पड़ेगा। प्लान सी में क्या कहता है, फुल मनी बोरो 10%, यानी सारा का सारा पैसा एक काम करते हैं ना, डिबेंचर से ही ले लेते हैं, तब तो इक्विटी कितना रहेगा बताओ, 5000 ही रह जाएगा, क्योंकि न्यू फंड में तो इक्विटी आया नहीं। प्लान डी में कहता है एक काम करते हैं यार, 1 लाख का इक्विटी कर लेते हैं, 2 लाख रुपए का हम प्रेफरेंस शेयर कर देते हैं। तो ओके भाई, प्रेफरेंस शेयर हो जाएगा तो प्रेफरेंस डिविडेंड वाला पार्ट यहाँ पे फैक्टर आ जाएगा। तो यानी 4 प्लान बता दिया। The company having the present earning, यानी कंपनी का सीधा प्रेजेंट अर्निंग का मतलब है ईबीआईटी। जब कभी भी प्रेजेंट अर्निंग देगा तो दैट इज ही इंडिकेट क्या करेगा, ईबीआईटी। द कॉर्पोरेट टैक्स यानी टैक्स का रेट 30% है। Select the suitable plan out of the above 4 plan, raise required fund. बताइए कंपनी को ए प्लान चूज करना चाहिए, बी प्लान चूज करना चाहिए, सी प्लान चूज करना चाहिए या डी प्लान चूज करना चाहिए। ये सारी बातें तो एक ही बात पे डिस्कस, मतलब ये जितने भी डिसीजन निकलेंगे वो उसका बेस क्या लेंगे हम, ईपीएस ले लेंगे। यानी जिसका सबसे हायर ईपीएस वो प्लान कंपनी को क्या करना चाहिए, चूज कर लेना चाहिए। तो चलिए हम कितने प्लान बना लेते हैं यहाँ पे, 4 प्लान को हम लेके चलने वाले हैं, ठीक है ना। 4 प्लान को ले लेते हैं यहाँ पे फटाफट से। एक प्लान, दो प्लान, तीन प्लान और ये 4 प्लान, ठीक है। बहुत सिंपल सा टॉपिक है ये। Plan A, plan B, plan C और प्लान डी, 4 प्लान हो गया। सबसे पहले सभी प्लान के अकॉर्डिंगली आपको क्या रख लेना है, अपना ईबीआईटी रख लेना है। ये पर्टिकुलर सबसे पहले क्या रख लिया हमने, ईबीआईटी। और ईबीआईटी सभी प्लान में समान ही रखना है, दैट इज हमारे पास 1.5 लाख है तो सभी जगह पे 1.5 लाख ही आएगा। और ऐसे क्वेश्चन ना 15 मार्क्स में आ जाते हैं तो मान के चलो लॉटरी लग गई आपकी एक तरीके से, क्योंकि 15 मार्क्स में देखो कितना सिंपल सवाल, देखने में थोड़ा सा लग रहा है लेकिन देखना इजीली कितनी जल्दी ये सॉल्व होता है और आंसर हमारा कितनी जल्दी आता है। तो इसमें से सबसे पहला काम ईबीआईटी के बाद हमारा स्टेप देखो तो ईबीआईटी के बाद हमारा क्या रोल होता है, माइनस करना इंटरेस्ट। तो चलिए सबसे पहले माइनस करते हैं हम इंटरेस्ट।
सर इंटरेस्ट की बात करें तो प्लान ए में तो पूरा कभी लोन तो है ही नहीं, है ना, प्लान ए में तो लोन है ही नहीं साहब, तो फिर इंटरेस्ट की कहाँ से बात आएगी। प्लान बी में लोन है सर, कितने का लोन है प्लान बी में? दो लाख का और दस परसेंट का रेट है, तो प्लान बी का इंटरेस्ट क्या आ जाएगा हमारा? बीस हजार। ये सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए, प्लान बी का इंटरेस्ट बीस हजार। कैसा है प्लान बी का इंटरेस्ट? प्लान बी का इंटरेस्ट मैं निकाल रहा हूं सर, दो लाख रुपए का लोन है और इंटू में टेन परसेंट, दैट इज बीस हजार रुपए ले लिया। और प्लान बी का अगर इक्विटी की बात करें तो इक्विटी कितना होगा सर? ओल्ड वाला इक्विटी तो न्यू इक्विटी की बात करें अगर हम न्यू इक्विटी की बात करो तो कितना होगा? एक लाख रुपए का फंड डिवाइडेड बाय सौ, यानी सर एक हजार। मैं एक का पूरा करके दिखा देता हूं, बाकी ओरली कर लेंगे हम, है ना। तो एक हजार, और पुराना इक्विटी तो हमारा चल ही रहा है, दैट इज कितना था हमारा ये पांच हजार रुपए। तो जितने प्लान में इक्विटी ऐड होता रहेगा वो लिखते रहेंगे, ठीक है। चलिए प्लान थ्री पे आ जाते हैं। प्लान थ्री में क्या कहानी है सर? प्लान थ्री में सारा का सारा लोन ही है प्लान सी के अंदर, तो सारा का सारा लोन है तो लोन कितने का होगा? तो सर तीन लाख का तो एडिशनल फंड चाहिए, तो इसका मतलब आ जाएगा यहाँ पे तीस हजार। सभी बच्चों को समझ में आया प्लान नंबर तीन पे लोन कैसे लिया हमने? तीस हजार ले लिया, बिल्कुल सही। चलिए आइए अब प्लान नंबर थ्री के अंदर बताओ कितना इक्विटी होगा। सर प्लान नंबर थ्री में पांच हजार ही इक्विटी रहेगा क्योंकि नई इक्विटी की बात ही नहीं है। प्लान डी में आ जाओ सर, क्या यहाँ इंटरेस्ट होगा? जी जवाब है नहीं होगा सर यहाँ पे इंटरेस्ट, बिकॉज ऑफ यहाँ पे लोन तो है ही नहीं। क्या है यहाँ पे? प्रेफरेंस शेयर और प्रेफरेंस डिविडेंड कहाँ माइनस करते हैं? देखिए मैंने बताया था पीडी मतलब प्रेफरेंस डिविडेंड, इसके बाद होता है माइनस टैक्स के बाद। तो चलिए आपके पास एक रिजल्ट निकल के आया है यहाँ पे। क्या रिजल्ट निकल के आया? अर्निंग बिफोर टैक्स, ये कितना रह गया, ये कितने आ गए, ये कितने आ गए, और ये रह गया डेढ़ लाख। यहां तक सभी बच्चों को समझ में आ रहा है। अब माइनस किसको करना है सर? सर अब माइनस करने की बारी आ गई टैक्स की, और टैक्स को जब हम माइनस करेंगे तो देख लेते हैं टैक्स कितने परसेंट है, थर्टी परसेंट। तो इसका थर्टी परसेंट निकालेंगे, किसका सर? तो मैं पहले वाले कैटेगरी का कर देता हूं, कुछ बच्चों को पता नहीं चलता किसका निकाला है। हमेशा इस वाले कॉलम का थर्टी परसेंट निकलेगा, इंटू में थर्टी, दैट इज पैंतालीस हजार। ये कितने आ जाएंगे? थर्टी नाइन थाउजेंड, छत्तीस हजार और पैंतालीस हजार। टैक्स हो गया ये। चलो सर टैक्स भी माइनस कर दो। अब बताओ टैक्स माइनस करने के क्या आता है? अर्निंग आफ्टर, इसको ना हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी कहते हैं, ठीक है ना। अर्निंग आफ्टर टैक्स को क्या बोलते हैं? प्रॉफिट। तो एक लाख, ये क्या आ जाएगा नाइन्टी, ये क्या आ जाएगा सोलह हजार माइनस करोगे तो एटी, और ये क्या आ जाएगा एक सौ पांच।
क्लियर है यहाँ तक? ठीक है, चलिए पैंतालीस हजार बिल्कुल ठीक जवाब है। अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। अब क्या माइनस करना होता है अर्निंग आफ्टर टैक्स के बाद? प्रेफरेंस डिविडेंड। प्रेफरेंस डिविडेंड मैं पीडी लिख रहा हूं शॉर्ट फॉर्म में, लेकिन मैं साथ के साथ बोल भी रहा हूं, तो जब आप नोटिंग करेंगे कोई भी पॉइंट दिक्कत आता है तो आप डेफिनेटली आप पूरा फुल फॉर्म लिखिए ना, नहीं तो आपको दिक्कत आ जाएगा रिवीजन में, सर पीडी क्या था ये। तो सर यहाँ पे प्रेफरेंस डिविडेंड तो होगा नहीं क्योंकि प्रेफरेंस शेयर ही नहीं है, यहाँ पे भी प्रेफरेंस डिविडेंड नहीं होगा क्योंकि प्रेफरेंस शेयर नहीं है, तीसरे प्लान में भी प्रेफरेंस शेयर नहीं है, चौथे प्लान में आ गया आठ परसेंट और कितने का, दो लाख का, तो आठ परसेंट दो लाख का कितना होता है हमारा सर, सोलह हजार रुपए प्रेफरेंस डिविडेंड आ गया। अब आ जाएगा हमारे पास क्या, earning for equity, earning for, अब ध्यान रखिए अगर हमारा प्रेफरेंस डिविडेंड ना हो तो EAT divided by number of shares करेंगे तभी ईपीएस आ जाएगा, क्योंकि जहां पे प्रेफरेंस शेयर नहीं है वहां पे ईएटी से ही सारा काम चलेगा, और जहां पे टैक्स नहीं है वहां पे ईबीटी से ही सारा काम चल जाएगा, जहां पे इंटरेस्ट नहीं है वहां पे ईबीआईटी से काम चला जाएगा। तो यानी ये सारा सबसे लास्ट है, अगर कोई पॉइंट नहीं दे रखा हो तो उससे ऊपर जाके उससे डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा इजिली ईपीएस। तो ये तो एक लाख पांच हजार ही आएगा, ये नाइन्टी वन आ जाएगा, ये 84 आ जाएगा, और ये सोलह हजार माइनस करोगे तो कितने आ जाएंगे, 89,000। अब सर हर किसी का नंबर ऑफ शेयर्स लिख लेते हैं ताकि डिवाइड करने में हमें आसानी हो जाए। नंबर ऑफ शेयर्स पहले वाले केस के अंदर फुल इक्विटी था तो नंबर ऑफ शेयर्स क्या होंगे, आठ हजार। सर दूसरे पहले वाले केस के अंदर मैं लिख देता हूं number of shares case number A के अंदर कैसे, पांच हजार पुराने और तीन हजार नए, और बी के अंदर क्या है सर, पांच हजार पुराने और एक हजार नए, और सी के अंदर क्या है सर, पूरा पांच हजार, और डी के अंदर क्या है सर, पांच हजार और एक हजार, यही निकला है ना। तो सर यहां पे नंबर क्या आएगा, सिर्फ और सिर्फ किसमें इंटरेस्ट था ना, तो यहां पे आ जाएगा छह हजार, यहां पे क्या आएगा पांच हजार ही रहेगा, और यहां पे क्या आ जाएगा छह हजार। पहले तो आप ये देख लीजिए नंबर ऑफ शेयर्स, अगर आपको नंबर ऑफ शेयर्स समझ में नहीं आ रहा तो मान के चलिए फिर आगे आपको दिक्कत आएगी ईपीएस निकालने में। तो पहले नंबर ऑफ शेयर्स जस्टिफाई कर लीजिए। सभी को क्लियर है number of shares? Number of shares यहाँ पे कितने शेयर इशू किए हैं टोटल?
पूरे तीन लाख रुपए के। तो देखो यहाँ पे मैंने बताया था ना, नीड तीन लाख रुपए का फंड था तो तीन लाख का, तो तीन हजार ये शेयर और पाँच हजार पुराने तो चले आ रहे हैं, ये तो पुराना शेयर है ही हमारे पास पाँच हजार। तो पहले प्लान के अंदर तीन और जुड़ जाएँगे तो कितने हो गए? आठ हजार। दूसरे प्लान के अंदर सिर्फ एक लाख रुपए का इक्विटी है तो और कितने जुड़ जाएँगे? एक लाख का इक्विटी यानी एक हजार शेयर और पाँच पुराना चला आ रहा है तो छह हजार। तीसरे प्लान के अंदर तो नया इक्विटी है ही नहीं, सारा का सारा लोन ही है तो पुराने वाला ही रह जाएगा पाँच हजार। तीस चौथे वाले प्लान के अंदर एक लाख का इक्विटी से पैसा आएगा तो एक लाख का इक्विटी सौ से डिवाइड करेंगे तो एक हजार हो जाएगा, तो एक हजार और पुराने वाले पाँच हजार टोटल मिला के कितने हो गए हमारे? छह हजार। बच्चे बता रहे हैं सर प्लान बी बेस्ट है, सी बेस्ट है, चलिए देख लेते हैं वो तो। अब ईपीएस कैसे निकालोगे सर? ईपीएस का फॉर्मूला लिख देता हूं मैं, EPS is equal to earning for equity, मैं सिर्फ अर्निंग लिख रहा हूं, डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ, तो आपको कहीं नहीं जाना है, इसको इससे डिवाइड करते जाना है और आपको आंसर बताते जाना है। तो इसको इससे डिवाइड करें तो क्या आता है? डिवाइडेड बाय आठ हजार, thirteen point one two five, इक्यानवे हजार डिवाइडेड बाय छह हजार, fifteen point one six six, eighty four thousand divided by पाँच हजार, sixteen point eight, eighty nine thousand divided by छह हजार, फोर्टीन पॉइंट एट थ्री। अब देखिए यहाँ पे सबसे बेस्ट प्लान कौन सा है सर? अगर आप सबसे बेस्ट प्लान बोलते हो तो मैं बोलूंगा सबसे बेस्ट प्लान कौन सा है, ये वाला सबसे बेस्ट प्लान हमारा ये माना जाएगा। आपको ये लिखना है कि हमारा सर ये वाला प्लान बेस्ट प्लान है, ठीक है, समझ में आया? और एक चीज और नोटिस करना, कई बार लोगों का अवधारणा, लोगों का मानना होता है कि कर्जा लेके बिजनेस करना हमारे बिजनेस के लिए बेकार माना जाता है, यही मानते हैं। मैं, मैं अगर किसी से बोलूं यार अपना एक बिजनेस स्टार्ट कर लो, स्टार्टअप कर लो, बोले पैसे कहाँ से आएंगे, मैंने कहा लोन ले लो बैंक से, बोला लोन वोन लेके हम काम नहीं करते हैं, हम लोन नहीं लेंगे, अपने पैसे होंगे तभी स्टार्ट करेंगे। उनकी भी बात ठीक है इनिशियल लेवल पे, लेकिन बड़े बिजनेसमैन हमेशा क्या चाहते हैं कि हमारा पर कैपिटा यानी इक्विटी शेयर के जो ईपीएस है वो ज्यादा आए। तो अगर देखा जाए ना तो प्लान नंबर सी देखो आप ध्यान से, तो प्लान नंबर सी में सिर्फ क्या लिया गया था, लोन। तो ज्यादा इन्वेस्टर किसमें खुश रहेंगे, लोन लेके बिजनेस करने में कंपनी का प्रॉफिट क्या आ रहा है ज्यादा। आप चेक कर लो कंपनी का नंबर के टर्म्स में प्रॉफिट कम आ रहा हो भले ही, लेकिन जब हर लोगों के बीच में बटेगा तो ज्यादा बट रहा है, किसमें, प्लान नंबर सी में। तो कई बार और मैक्सिमम टाइम पे यही होता है जिस कंपनी के अंदर एक सिस्टमेटिक इनकम से आता रहता है इनफ्लो, तो उसे हमेशा क्या करना चाहिए, लोन लेके ही बिजनेस करना चाहिए। और उससे क्या होगा, नंबर ऑफ ऑनर नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि एक ये भी मानना होता है कि जितने ज्यादा नंबर ऑफ ऑनर बढ़ेंगे तो वहाँ डिस्प्यूट होने के चांसेस हो जाते हैं और प्रॉफिट मिनिमम हो जाता है। तो इसलिए वो क्या करते हैं, लोन लेके ज्यादा काम करते हैं, ज्यादा से ज्यादा स्टेक अपने पास रख लेते हैं और बोलते हैं लोन ले लेते हैं, ब्याज ही तो जाएगा लेकिन वो प्रॉफिट भी तो हमारे पास बन के आ जाएगा कहीं ना कहीं एक्स्ट्रा। तो ये कहानी होती है। लोन लेने के दो फायदे हो जाते हैं, एक ईपीएस भी बढ़ गया और दूसरा आपको टैक्स में भी बेनिफिट मिल जाता है, एक खर्चा भी बढ़ गया जिसकी वजह से आपका प्रॉफिट में भी तीस परसेंट का बचत हो जाता है। नहीं तो आप यहाँ पे देखोगे ना एक्चुअल में तो तीस परसेंट आपको टैक्स देना पड़ता अगर लोन नहीं लेते तो, तो टैक्स रेट आपका बढ़ जाता है, यहाँ पे प्रॉफिट अल्टीमेटली क्या हो जाता है हमारा कम हो जाता है, क्योंकि फिर हम एक बीस पे टैक्स देते ना, एक बीस के ऊपर अगर तीस परसेंट देते आप, सॉरी एक बीस पे नहीं, फिर डेढ़ लाख पे देते पैंतालीस हजार, तो हमारा इनकम कितना आ जाता एक लाख पाँच हजार। और नंबर ऑफ शेयर्स बहुत सारा होने की वजह से क्या हो जाता, पर पर्सन इनकम कम हो जाता। तो बेस्ट प्लान यही है और यही बताना। और इस टाइप के क्वेश्चंस मैं बोलूं तो एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है ये, और मतलब कि पाँच छह सालों में फ्रिक्वेंटली आ रहा है। और कितने नंबर का सवाल पूछा जाता है, फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है। और सर फिफ्टीन मार्क्स में मैं नहीं समझता कि आपका कोई इसके अंदर बहुत कुछ करना है, बस सिंपली आपको प्लान बनाना है और फटाफट फटाफट। और इस क्वेश्चन को करने में मैं तो बोर्ड पे समझा के कर रहा हूँ, पेपर पेन पे करोगे तो दस मिनट भी इस सवाल को करने में नहीं लगना आपको, सिर्फ नंबर आपको डिवाइड करने हैं इसमें। क्लियर है आपको? सर इंटरेस्ट वाला एक्सप्लेन कर दें, इंटरेस्ट वाला एक्सप्लेन कर देते हैं। इंटरेस्ट कैसे निकला सर, पहले वाले प्लान के अंदर देखो हमारे पास कैपिटल ये है, तो पहले वाले प्लान में तो हमने लोन लिया ही नहीं तो इंटरेस्ट भी नहीं हुआ। दूसरे वाले प्लान के अंदर हमने लोन दो लाख का लिया तो दो लाख पे दस परसेंट बीस हजार हो गया। तीसरे वाले प्लान के ऊपर, अब तीसरे वाले प्लान की बात करते हैं, तीसरे वाले प्लान में तो सारा का सारा लोन ही है, तो तीन लाख का लोन था, तीन लाख पे दस परसेंट निकालोगे तो तीस हजार हो गया। चौथे वाले प्लान के अंदर लोन का कोई नामो निशान नहीं है, क्या है प्रेफरेंस शेयर, तो यहाँ लोन आया नहीं तो इसलिए मैंने डैश लगा दिया। ठीक है, सभी बच्चों को अगर क्लियर है, बुक कौन सा लेना है, बुक आरपी रस्तोगी लेना है। जिन बच्चों को नियर बाय शॉप पे नहीं मिल रहा, मैंने कमेंट, आप जाएँगे ग्रुप के अंदर, वहाँ पे डिस्क्रिप्शन मैंने पिंग करा हुआ है, वहाँ से आप डायरेक्ट अमेज़न से बाय कर सकते हैं बुक, जो कि लेटेस्ट बुक अवेलेबल है, क्योंकि दुकान में कई बार पुरानी बुक मिलती है, कुछ मिलता है, तो इसलिए मैंने लेटेस्ट बुक का वहाँ पे डाला हुआ है सारा।